इस वीडियो में दी हुए जानकारी इंटरनिट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। Colosafel Capsule Acer एक prescription दवा है जिसका इस्तेमाल gastroesophagal reflux disease यानि की acid reflux आतों के ulcer और irritable bowel syndrome के इलाज में किया जाता है। यह पेट में अतिरिक्त acid उत्पादन को कम करता है और पेट के acid को भोजन नली में जाने से रोकता है। Colosafel Capsule Acer का सेवन भोजन के साथ या उसके बिना एक खुराक और अवधी में किया जाता है जैसा कि डॉक्टर ने सलाह दी है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रती कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुश प्रभाव मतली, पेट दर्द, डस्ट, पेट फूलना, कब्ज, सिर्दर्द, कमजोरी और फ्लू जैसे लक्षन हैं। इन में से अधिकान शस्थाई हैं और आम तोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इन में से किसी भी दुश प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। यह चक्कर आना और नींद का कारण भी बन सकता है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं। तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवशक्ता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। जीवन शेली में बदलाव जैसे फाइबर युकताहार लेना, ऐसे खाते पदार्थों से परहेज करना जो आपके लक्षनों को ट्रिगर करते हैं, तरल पदार्थ का सेवन बढ़ाना और नियमित व्यायाम आपको बहतर परिनाम प्राप्त करने में मदद कर सकते हैं। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको किड्नी या लीव की कोई बीमारी है। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तन्पान करा रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए।